हेलो स्टूडेंट, मैं हूँ रीना। आप देख रहे हो REENA ACADEMY चैनल। आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं अपने आज के इस वीडियो में आपके लिए लाई हूँ एक ही मात्रा वाले शब्द, यानी बच्चों एक ही मात्रा से संबंधित संपूर्ण जानकारियां आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो आप बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। आज हम इस वीडियो में एक ही मात्रा से संबंधित कुछ शब्द, कुछ वाक्य और नए शब्दों को बनाना सीखेंगे, साथ ही प्रश्न अभ्यास को भी करेंगे। तो बच्चों ये देखिए, शब्द है सेब, ठठेरा, ठेला। तो यहाँ पे स पे जो है, छोटे स पे एक ही मात्रा ऊपर की तरफ लगी है, प्लस ब है, बना नया शब्द सेब। ठ प्लस ठ प्लस एक ही मात्रा प्लस रा, नया शब्द बना ठठेरा यानी बर्तन बनाने वाला। ठ प्लस ए की मात्रा प्लस ल पे आ की मात्रा, नया शब्द बना ठेला यानी सामान ढोने वाला ठेला। तो बच्चों एक ही मात्रा जो होती है वो व्यंजन वर्ण पर उसके ऊपर लगती है। और ये मात्रा देखिए, जैसा कि यहाँ पे सेब है तो स पे एक ही मात्रा है तो ये इसके ऊपर लगा शिरोरेखा पर, स के ऊपर, ठठेरा पे ठ के ऊपर लगा, ठेला पे ठा के ऊपर लगा। यानी जिस व्यंजन के साथ एक ही मात्रा जुड़ती है वो उसके ऊपर जुड़ती है। तो ये है ए स्वर का मूल रूप और ये है इसकी मात्रा। तो जब व्यंजन वर्ण पर मात्रा जुड़ती है तो वो इस तरह से जुड़ती है, इस रूप में आके ऊपर लग जाती है। तो बच्चों ये था एक ही मात्रा। अब हम इससे संबंधित कुछ शब्द पढ़ेंगे और समझेंगे। मेल, पेट, बेला, हिमेश, हथेली, महादेव, तेल, पेड़, मेवा, रमेश, पहेली, परेशान, रेल, बेल, चेला, नरेश, सहेली, मेजबान, बेर, रेत, केला, गणेश, हवेली, परेशान, शेर, ढेर, ठेला, दिनेश, चमेली, सहदेव। तो बच्चों ये था एक ही मात्रा संबंधित कुछ शब्द। अब हम व्यंजन वर्णों पे एक ही मात्रा जोड़कर नए शब्द बनाना सीखेंगे। तो ये देखिए बच्चों, ए है और ये है एक ही मात्रा। यहाँ पे कुछ शब्द दे रखे हैं जिसपे एक ही मात्रा मिसिंग है। हम एक ही मात्रा लगाएंगे और नया शब्द बनाएंगे। ये शब्द है मल, तो म पे हमने एक ही मात्रा लगा दिया, हो गया मेल। अब हमने र पे एक ही मात्रा लगा दिया, ये हो गई रेल। तो बच्चों ये आप ध्यान रखिएगा, एक ही मात्रा व्यंजन वर्ण के ऊपर कुछ इस तरह से लगती है। ये है नया शब्द बना यहाँ पे ठेला, यहाँ पे नया शब्द बनी चमेली, यानी चमेली एक फूल होता है, फूल होता है बच्चों। ये देखिए सहदेव, सहदेव नाम होता है, ये बन गई नए शब्द हवेली। तो बच्चों इस तरह से एक ही मात्रा व्यंजन वर्ण के ऊपर लगती है।
अब हम बच्चों व्यंजन सॉरी उसमें एक ही मात्रा जुड़े हुए कुछ वाक्यों को पढ़ेंगे। राजेश रेल का खेल देख, तेज चलेगी अपनी रेल, रेशमा सबसे आगे जाए, सीटी भी वह तेज बजाए, छुक छुक करती अपनी रेल, मिलकर खेला हम सबने खेल, सबसे आगे रहे हमारी रेल, छुक छुक करती अपनी रेल। तो बच्चों, ये कुछ कविता टाइप में यहाँ पे वाक्य दिया गया है। हम एक बार इसको फिर से पढ़ते हैं। राजेश रेल का खेल देख, तेज चलेगी अपनी रेल, रेशमा सबसे आगे जाए, सीटी भी वह तेज बजाए, छुक छुक करती अपनी रेल, मिलकर खेला हम सबने खेल, सबसे आगे रहे हमारी रेल, छुक छुक करती अपनी रेल। अब बच्चों, हम एक ही मात्रा संबंधित उसके प्रश्न अभ्यास को देख लेते हैं। रंगीन वर्ण पर एक ही मात्रा लगाकर शब्द बनाओ। तो बच्चों, ये देखिए रंगीन वर्ण जो जो दे रखा है, इसी के ऊपर हमको एक का मात्रा जो है ऐड कर देना है। तो नया शब्द बनेगा मेल, बेटा, ठठेरा, सहेली, ठेला, मेहमान, परदेश, महादेव, लालटेन, जेवरात। जेवरात यानी होता है जेवर बच्चों, ज्वेलरी। अब नेक्स्ट है निम्नलिखित शब्दों में एक ही मात्रा लगाकर पुनः लिखिए। यानी बच्चों यहाँ पे शब्द दे रखे हैं जिसमें ए का मात्रा मिसिंग है, तो हमको ए का मात्रा उसमें ऐड करने हैं, ऐड करके उसको नए शब्द बनाने हैं। तो सेना, सवेरा, ठठेरा, तेल, जेल, चमेली, महादेव, जेवरात, ये नए शब्द बनेंगे। अब नेक्स्ट है चित्र देखकर शब्द पूरे लिखिए। तो यहाँ पे शब्द लिखे हैं बच्चों, केवल मात्रा मिसिंग था तो हमने मात्रा जोड़ के नया शब्द बनाया। शेर यानी जंगल का राजा शेर, सपेरा यानी सांपों को नचाने वाला बीन बजा के, केला एक फल। अब नेक्स्ट है चित्र को देखकर उसके सही शब्द से मिलान कीजिए। तो बच्चों पहले हम शब्द देखेंगे, उसको पढ़ेंगे, उसके बाद चित्रों से मिलाएँगे। शेर, सपेरा, थानेदार, ऐनक, सेब, ठेला, ये है शब्द। अब हम इसको मिला लेते हैं। शेर कहाँ गया शेर? ये रहा शेर, हमने इसको मैच किया। अब है सपेरा, सपेरा ये रहा। थानेदार ये हमने मिलाया। ऐनक यानी चश्मा ये हमने मिलाया। ये है सेब और ये है ठेला। तो बच्चों ये हमारा हो गया मैच द कॉलम. अब हम करेंगे सुलेख लिखिए यानी सुंदर लेख लिखिए। तो इसमें हम वाक्य को पढ़ लेते हैं। मेरे राजेश मामा आए, सफर रेल का करके आए, ये हमने लिखा।
अब नेक्स्ट है, मेघा के लिए वे पेठा लाएँ, मेरे लिए सेब शरीफे आम लाएँ। तो बच्चों पेठा एक मिठाई होती है जो कि कद्दू का बनता है और सेब शरीफा आम ये फ्रूट है। तो बच्चों सेंटेंस है, मेघा के लिए वे मीठा पेठा लाएँ, मेरे लिए सेब शरीफे आम लाएँ। तो बच्चों कैसी लगी आपको वीडियो? अगर अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। तो मिलते हैं हम आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।